लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें अल्टर उतरो उसे यसर चल बे उतर नीचे क्यों बे सुनता ने क्या उतर नीचे साला तेरी तुम क्या अजीट ये तुमने क्या किया पहले तुम कानून के मुझरिम हो और उपर से पुलिस पर हाथ उठाते हो इसका अंजाम क्या होगा मालूम है तुमको अंजाम की परवा करने वाला ये क्या अगर मैंने जुर्म किया है तो उसकी सजा भी भोगतने के लिए मैं तायार हूँ मगर अपनी तोहीन और बेजदी मैं बिल्कुल बरदाश नहीं कर सकता आपके हवालदार को बत्तमीजी का सबक सिखाना जरूरी था इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा मुझे मजेद सिंग वल्द शक्ति सिंग तुम्हारे उपर इल्जाम है कि तुमने बेस मई 1995 को मक्तूल बाबू का खून कर दिया अपने उपर लगाए हूए इस इल्जाम को कबूल करते हो यसे ओनर मैंने बाबू का कतल किया है अदालत जानना चाहती है कि इन प्रिस्थितियों में और किस वज़े से बाबू का खून हुआ खून तो खून है यह ओनर बिना वज़ा कौन किसका खून करता है अदालत की तरफ से मुल्जिम के लिए एक वकील अपॉइंट किया जा अगर उसके पास एक हजार जिंदिगियां भी होती तो मैं उसका कतल एक हजार बार करता है बस आप अपने जज्ज्मिन दिजिए तुम्हें इस बात को समझ रहे हो कि तुम्हारा ये बयान तुम्हें सजा मौत भी दिला सकता है मौत से चोटी सजा मेरी तोहीन होगी जद स किया अदालत मुझरिम अजीद को जेरे दफाद 302 के तहट सजा मौत का हुक्म सुनाती है कि अगरे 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 मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूं तुम्हें पाप लगेगा अरे मेरी प्यारी सरकार मेरी गुले गुलजार मेरी जाने बहार जाने से पहले ये तो बताती जाओ कि मुझे किस गुणा के लिए यहां कैप किया जा रहा है इससे बड़ा और क्या गुणा हो सकता है कि बेजारी घर वाले को घर का काम ही नहीं कने देते हो अरे घर में घरवाले से बड़ा और क्या काम है अरे मेरी सेवा करो तो खुश रहोगी अरे सुखी रहोगी मैं ले कब्ले साफ करूगी अरे जब तक तो मेरी तबियत साफ हो जाएगी मुझे भी अपने साथ रख लो मैं तुम से अच्छी कब्ले साफ करूगा फिर प्यार से तुम्हारे लिए खाना बनाऊंगी अरे जब तक तो मैं जलकर राख हो जाऊंगा मुझे भी अपने साथ रख लो मैं तुम सभी अच्छा खाना बनाऊंगा अच्छा चाबी देदू चाबी लो लो चैजिन अगा चैटेस चला उठो खाना लो खाना मैफब दीटेर वाइफ मैं कबूल करता हूं कि मैं तुम्हारा उम्र क्यादी तुम हमारे दिल दिमाग में उतर गई हो और जो चीज हमारे दिल में उतर जाती है हम उसे हासल कर लेते हैं यर से एंपरि जपराघ इसे हासे, प्रिद खरदसिए! च्षण रवकेटियों च्षण रवकेटियों उच्षण राँ च्षण में चाहेँ न्यूटर जिप्रद एंपर खर गगेप खर खर घखर जाती है राँ आतर जाएव टील न्यूट जाएव झुण यह जानते में भी के हम दोनों की शादी होने वाली है तुन्हें उससे इसलिए तो उठा के ले जा रहा हूं पुछ में हाथ उठाएगा हुआ! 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 कप नफफ़ बॉट कर दो बॉट कर दोट पिर्ट एक बात ध्यान से सुन, आज के बाद अगर तुने सीमा की तरफ आंख उठा कर देखा, तो जान से मार दूँगा तुझे मनुज चलो सीमा कैदी नमर चतीस कल सुबाब पांच वजे, तुम्हें पांच हीती जाएगी थैंक यू सर, सुनो, अगर तुम्हारी कोई आखरी खौईश हो तो कहो, हम उसे पूरा करने की कोशिश करेंगे मैं जिन्दा रहना चाहता हूँ, मरने वाले की और क्या खायश हो सकती है कानून तुम्हारे जीने कहा कुछी चुका है हाँ, अगर कोई खास चीज तुम्हे खाने की इच्छा हो तो कहो, मंगा देंगे हाँ, आप मरने वालों से भी मजाग कर लेते हैं हाँ, जिन्दगी चीन कर मन पसंद खाने की दावत देते हैं क्या करें, जेल का रिवाज यही है वरना फांसी की तारीख सुनने के बाद किसको खाना च्छा लगता है ऐसा मत समझना जेलर कि मैं मौत के नाम से डर गया हूँ कई बार मौत मेरे सामने आई है और मुझसे हाथ मिलाकर वापस चली गये क्यांता हूँ कैप्टन अजीद कैप्टन अजीद नहीं कैदी नमर्चतिस कहो कैप्टन अजीद के कारणा में जमाना भुला चुका है जब मैंने इस मुल्क की सरहत पार करने वाले दुश्मनों को मार डाला तो सुनहेरे तगमों के लिए मेरा सीना छोटा पड़ गया था और वही मैं जब मैंने घर की लक्षमन रेखा पार करने वाले रावन को मार दिया तो उसके लिए मुझे फासी नाम में दी गई सरत पर जिन लोगों को मैंने मारा जेलर वो अपरादी नहीं थे गुनेगार नहीं थे खूबसूरत जवान थे किसी के भाई थे किसी के बेटे थे किसी के पती थे उन्होंने सिर्फ सरत पार की थी और मैंने उन्हें माट डाला मगर जिसने हमारे समाज की हमारे धर्म की बॉर्डर लाइन पार की अगर उसे मैंने माट डाला तो मैंने कौन से जुर्म किया मगर इससे तुम्हें क्या तुम्हें तो सिर्फ कानून की हिफाज़त करनी है चाहे इंसानियत का कुछ भी हो जाए हम जेल वालों को गलत ना सुझो हम तो बस वही करते हैं जो अदालत हमें खुब देती है आप अपनी रात की नींद खराब न करें घर जाके आराम से सो जाईए मैं सुब़ पांच बजे फासी के लिए तयार मिलूगा ठीक है क्या हो चलिटों हो गया शेक है अधने कि अधनि मैं अधनी में शेकर वगल लाखे घर में अधनी अधनी है एड हो यहार वी ए किसको क्यो एड है वर इस वर इसब वर इस का हो गे है चलती खोलु तो इसे क्या हो दिख अजी लगिव को इन वो इनकी तरी हमें कि यह कुल नेकी जल्दिक लंग सरो केंदी नंबस चट्थी सका चानुक तवह खराब होगया जल्ला सब्सक्राइब अ शारे का रखा आप कर दो है को मेशन उतल दिलाओ, तुम लोग शाराना! आप मेशन लोगो शाराना! चिनलाओक अ लोगो के अद़ के गदाने लुका ओभा कि आपाना și एडिक बाम मेशन बाभा बामिन कुम हिताो आप डिनस उगो करें दोपका लभा कि लुम लुम श्युम इंस जगाना, वबहाँ न खटाराना! वुम है व 오法 चे गुम है कि लुआ करताई ज हर लुट है del अ कि लुट nemब या जुट लुट एम रद हम बांद junior आप अाप अपाह भाप अजड़ एफ शड़त दोज़त हो ऑल और फे पाल नटीज़त दोग ते ऊहीं खाहे पाल नटिए औरीड़ पाल जापम पाल का दे आस पी शाम कलाल स्पीकिंग यह क्यादी नमबर चतिस जेल से भाग गया थे तेके अभी पकड़ता हूं हराम जा देखो जिन्दा नहीं छोड़ूँगा कहीं उसने मुझे ही मार दिया तो मैं क्यों जाओ मरने के लिए सारा सारा फुली स्टेशन पड़ा है मरने के लिए इंस्पेक्टर मनुज को भीजता हूं इस्पेक्टर मनुज सेगल यह रिस्पेक्टर मनुज दियस्पि शांकलाल बोल रहा हूं यस सर देखो जितनी भी फोर्स चाहिए मैं भेंजता हूं मुझे कैदी नमबर छातिस जिन्दा या मुर्दा चाहिए जी सर बशिश करना मुर्दा या लाओ सारे का मुर्दा इसार कि तृ यार या यार Chris पर शुटिए अब जो समझा रहा हूं वो समझ रहा है ना तू कैदी नंबर 36 जेल तोड़के भाग गया है मेरी तो पुरे दुनिया इल गई है सुन तू किसी बिल में छुप जा वो तेरे पीछे आएगा अब आपाटनर मेरे पीछे आएगा यानि तेरे भी पीछे आएगा अब आपाटनर मेरे पीछे कैसे आएगा मैं तो पुलिस वाला हूं मेरा तो बाल भी बांका नहीं कर सकता तू समझ गया गोली लगने के बाद तुझे कौन समझाएगा चुप जा चुप जा किसी बिल में घुश जा साल आईए वो मेरे पीछे भी तो आसकता है साला पुल यह पुलिस की नौकरे भी बड़ी अजीब है दिन रात बस काम ही काम और कुछ नहीं नहीं कोई बहाने बादे नहीं चलेगी तुम्हे आना पड़ेगा अभी इस ही वक्त प्लीज किया समझने की कोशिश करो मैं नहीं समझने कुछ भी बाइ मौन्टी तुम्हेस जनिमन मैं तुम यहां किसली आये हो इसलिए कि आज जीने की तमन्ना है आज जीने मरने का इरादा है आदाब निकल जाओ यहां से आज तो मैं तुम्हें अपना बना कर छोड़ूँगा जानिमन क्या है उस दो कोड़ी के पुलिस इंस्पेक्टर में जो तुम्हें करोड़ पती MP के इकलोते पेटे को ठुकरा कर उससे शादी कर रहे हूं आज तुम्हें अपना की छोड़ूँगा देखो मॉंटी जूता चाहे कितना भी कीमती हो उसे घर के अंदर नहीं लाया जाता उठ अगर शराफत से जाना होता तो इस तरह से अंदर नहीं आता और सुनो शादी तो मेरे ही साथ होगी अब भला इसी में है कि चुपचाप मांचाओ यू स्वाइन